विरासत की सियासत को कड़ी चुनौती देने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव में टॉप कमांडर्स उतार दिए हैं। तमाम जो वरिष्ठ जो मंत्रीगण हैं वो लगातार प्रचार कर रहे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए उच्च शिक्षा मंत्री yogendra upadhyay जी हैं, वो भी लोगों से अपील कर रहे हैं, वोट मांग रहे हैं कि मैनपुरी में इस बार उपचुनाव में कमल खिलाना है। सर, किस तरह से देख रहे हैं? ये टफ सीट है लेकिन समाजवादी पार्टी का आखिरी दुर्ग भी है, आप किस तरह से देख रहे हैं, क्या लग रहा है इस बार?
देखिए, समाजवादी पार्टी का दुर्ग जरूर है, लेकिन पिछले दौरान यहाँ की जनता को समझ में आ गया, बल्कि इवन यादव वर्ग को भी समझ में आ गया कि जो जिनको वो अभी तक अपना नेता मानते रहे थे वह वंशवाद वंशवाद के भी वह पुत्र मोहवाद में सिमट कर रह गए। इसलिए पिछले चुनाव में मुलायम सिंह जी को यह कहना पड़ा था कि मेरा यह आखिरी चुनाव है, एक सिंपैथी गेन करके जैसे तैसे वो चुनाव जीते। इस बार तो और भी ज़्यादा सिमट गया वंशवाद कि पति पत्नीवाद के रूप में आ गया। अब पति पत्नीवाद के रूप से कहाँ सिमटेगा ये तो भगवान ही जाने, लेकिन इतना ज़रूर हम जानते हैं कि ये मुक्त हो जाएगी सीट सपा के प्रभाव से और सैफई के प्रभाव से।
क्या लगता है समाजवादी पार्टी सर सिंपैथी और विकास के नाम पर वोट मांग रही है और आप कह रहे हैं कि, कि डबल इंजन की सरकार में केवल के प्रभाव से केवल यही लोकसभा सीट बची हुई है, इसलिए अगर आप चाहते हैं कि विकास तेजी से हो इसलिए मैनपुरी में कमल खिलाएं खिलाया जाए।
देखिए, दो विषय हैं। पूरे देश में राम राज्य चल रहा है और उस राम राज्य के नाम पर यहाँ की जनता देख भी रही है कि पूरे प्रदेश में किस तरह तेज़ी से विकास हो रहा है और कैसे गुंडागर्दी के साम्राज्य को, कैसे भाई भतीजावाद के वंशवाद के साम्राज्य को भारतीय जनता पार्टी ने ध्वस्त किया है और अंतिम छोर पर बैठा कार्यकर्ता भी कि सत्ता का सहभागी बन सकता है, भागीदार बन सकता है। इसके बीच का चुनाव है ये। ये चुनाव गुंडागर्दी वर्सेस अमन चैन कायम करने का चुनाव है। ये चुनाव विकास वर्सेस विनाश को ले जाने वाली सरकार का चुनाव है। ये चुनाव इसलिए चुनाव महत्वपूर्ण है क्योंकि सब जानते हैं कि मोदी जी एक अंतर्राष्ट्रीय छवि के हैं और ये वो व्यक्ति अब है जिसको इनके पिता ने भी कहा था कि ऐसा पुत्र किसी को ना दे। और दूसरी ओर मुलायम सिंह जी ने जो आखिरी लोकसभा में अपना पिछली लोकसभा में वक्तव्य दिया था, उसमें स्वीकार किया था कि मोदी जी आप देश को बहुत आगे ले जा रहे हैं, हम चाहते हैं पुनः ही आप सत्ता में आए। तो उस बात को भी यादव लोग जानते हैं, जो अपने चचा और पिता का नहीं हुआ वो समाज का क्या होगा, ये समाज भी जानता है।
यादव वर्सेस नॉन यादव की पॉलिटिक्स कर दी है BJP ने मैनपुरी में जो नजर आ रहा है, तो क्या लग रहा है सर इस बार जिस तरह से चार सवा चार लाख यादव मतदाता हैं, लेकिन बाकी सभी जातियों को आप पोलराइज कर, करने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं इस बाई इलेक्शन?
सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये भारतीय जनता पार्टी का सिर्फ नारा ही नहीं, ये कार्य योजना है और इसका कार्यशैली है। उस कार्यशैली में यादव वर्ग भी वोट देगा। क्या आप समझते हैं कि शिवपाल जी के साथ जो किया मुलायम सिंह, इन्होंने अखिलेश जी ने, वो शिवपाल जी भूल जाएंगे? या और अन्य यादव वर्ग जो चाहता होगा कि हमें नेतृत्व मिले, हमको भी सत्ता की भागीदारी मिले, वो क्या भूल जाएगा कि कहाँ सिमट गए हैं ये लोग? जो पिता के सत्ता के लिए पिता को भी दुत्कारते थे तो, और अपने चचा को दुत्कारा, अपने परिवार वालों को नकारा, तो ऐसे लोगों को यादव वर्ग भी नकारेगा इस बार।
इस बार क्या लग रहा है सर, इतिहास रचने वाला है?
इतिहास रचेगा और बेमिसाल इतिहास रचेगा। सपा मुक्त उत्तर प्रदेश का शुरुआत यहीं से होगी।
सपा मुक्त उत्तर प्रदेश की शुरुआत यहीं से होगी। तो कुल मिला के भारतीय जनता पार्टी ने पूरी ताकत झोंक दी है और अपने कहा जाए टॉप लीडरान को पूरी तरह से कहा जाए इनफील्ड कर दिया है। लगातार एक के बाद एक बड़े नेता यहाँ चुनाव प्रचार के लिए पहुँच रहे हैं और आज रघुराज शाह के जो प्रत्याशी हैं उन्होंने नॉमिनेशन किया और उनके नॉमिनेशन के बाद एक बड़ी मीटिंग हुई, उसमें भी उप मुख्यमंत्री से लेकर तमाम वरिष्ठ मंत्रीगण रहे। कुल मिला के योगेंद्र उपाध्याय जी जो कैबिनेट मिनिस्टर हैं वो भी लगातार यहाँ की जनता से अपील कर रहे हैं कि इस बार जो सपा मुक्त उत्तर प्रदेश की शुरुआत है उसे मैनपुरी से करिए। तो 2024 से पहले ये जो उपचुनाव है वो देश की राजनीति को बड़ा संदेश देने वाला है। मैनपुरी से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।